आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार साथियों, आइए देखते हैं प्रश्न दिया गया है। एक बस अपनी यात्रा 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलकर 6 घंटे में पूरी कर लेती है। तदनुसार बस वह यात्रा 9 घंटे में पूरी करने के लिए कितने किलोमीटर प्रति घंटे की गति से उसे चलना होगा। तो यहाँ से हमारे पास चाल दी गई है बस की, वो दी गई है 60 किलोमीटर प्रति घंटा और समय लेती है यहाँ से वो यात्रा को पूरा करने में छः घंटे का। तो हमारे पास यहाँ से सूत्र होता है दूरी बराबर चाल गुणा समय। तो यहाँ से हम दूरी बराबर करते हैं, दूरी बराबर चाल दी गई है हमें साठ गुणा समय दिया गया है छः घंटे। तो यहाँ से दूरी निकल कर आई हमारे पास 360 किलोमीटर। और अब हमें वो दूरी तय कितने में करनी है, अब चाल दी गई है हमारे पास, अब नई चाल जो दी गई है, नई चाल, नई चाल दी गई है यहाँ से, सॉरी यहाँ से चाल नहीं दी गई है हमें, यहाँ से नया समय दिया गया है और चाल हमें ज्ञात करनी है, नया समय दिया गया है, समय बराबर दिया गया है यहाँ से नौ घंटे। तो यहाँ से हमारे पास चाल निकालनी होगी, तो चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो यहाँ से हमारे पास दूरी निकल कर आई है 360 किलोमीटर बटे समय कितना लेना है हमें यहाँ से नौ घंटे नौ घंटे का हमें यहाँ से समय लगता है। तो यहाँ से चाल बराबर निकल कर आएगा हमारे पास, जब 9 से 360 को काटेंगे तो यहाँ से 40 बार कटेगा, तो चाल निकल कर आएगी 40 किलोमीटर प्रति घंटा। यही हमारे प्रश्न का आंसर होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।